हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Aarush healthcare में। तो फ्रेंड्स, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं moxifloxacin प्लस में dexamethasone eye drop के बारे में। दोस्तों, इसका जो इस्तेमाल होता है बैक्टीरियल eye infection में किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, इसका यूज़ जो है किसी कारण से अगर आंखों में एलर्जीज़ की प्रॉब्लम हो गई है या फिर कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ है तो उन कंडीशन में इस आई ड्रॉप का इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए, इसके अंदर जो moxifloxacin है वो एक antibiotic है। वो क्या करता है कि जो भी बैक्टीरिया की सेल वॉल होती है उसको डिवाइड होने से रोकता है और उसकी रिपेयरिंग को रोकता है, जिसकी वजह से बैक्टीरिया का इन्फेक्शन जो है धीरे धीरे ख़त्म होने लगता है। इसके बाद दोस्तों, इसके अंदर जो डेक्सामेथासोन है वो एक स्टेरॉयड है। वो क्या करता है कि ब्रेन के अंदर कुछ केमिकल मैसेंजर प्रोड्यूस होते हैं, जैसे कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स, ये उनकी प्रोडक्शन को ब्लॉक करता है, जिसकी वजह से अगर आपकी आंखों में रेडनेस आ गई है, स्वेलिंग आ गई है, खुजली हो रही है, तो उसमें आपको राहत मिलती है। दोस्तों, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, जैसे कि आंखों में डिस्कम्फर्ट की प्रॉब्लम हो सकती है, ड्राई आइज़ की प्रॉब्लम हो सकती है, कॉर्नियल आई पेन हो सकता है, आंखों में इचिंग हो सकती है, सूजन हो सकती है और लगातार आंखों से आंसू बह सकते हैं। दोस्तों, अगर हम इसके और भी ब्रांड्स की बात करते हैं तो ये आपको मॉक्सीग्राम यानी कि ये माइक्रो लैब्स का प्रोडक्ट है, इस नाम से आपको मिल जाएगी। मॉसी डी नाम से मिल जाएगी जो कि एफडीसी का प्रोडक्ट है। मॉक्सी ब्लू डी नाम से आपको मिल जाएगी। इसके अलावा ये मॉक्सीसिप डी नाम से आती है सिप्ला कंपनी की। दोस्तों, आजकल इंडिया में कंजक्टिवाइटिस बहुत फैला है, जिसमें इस आई ड्रॉप का इस्तेमाल ज़्यादा देखने को आपको मिलेगा, जिसको पिंक आई भी कहा गया है। इस कंडीशन में क्या होता है कि दोस्तों, जो भी हमारी आंखों की आई बॉल है, जो वाइट वाला पार्ट है, उसके अंदर इन्फ्लेमेशन आ जाती है या फिर इरिटेशन की प्रॉब्लम होती है या फिर वो लाल हो जाती है, तो, तो इस प्रकार की कंडीशन में इस आई ड्रॉप का यूज़ होता है। दोस्तों, ये जो आप प्रोडक्ट देख रहे हैं इसका नाम है Moxiwell D। इसके अंदर आपको मॉक्सी moxifloxacin और डेक्सामेथासोन मिल जाता है। पाँच एम एल की ये पैकिंग है और हम दाम की बात करते हैं तो ये आपको एक सौ पचहत्तर रुपये में मिल जाएगा। और भी ब्रांड्स जो आते हैं कुछ आपको सस्ते भी मिल सकते हैं, रेट का फ़र्क रह सकता है। तो दोस्तों, ये थी छोटी सी जानकारी moxifloxacin और डेक्सामेथासोन ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपको ये video पसंद आई है तो प्लीज़ video को लाइक करके आप हमारे इस channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे एक और नई video में।